Now we are going to discuss essential qualities needed to become a good leader. हमने बात की थी leadership qualities की, अब हम इस बात को वाकई दुबारा से discuss करने वाले हैं, कि leadership qualities असल में हैं क्या, जो मुख्तलिफ activities के true हम बच्चों के अंदर पैदा करना चाहते हैं. तो अगर हम यह qualities जानते होंगे, तो हम उनकी activities को उसी तरह से plan करेंगे, जैसे script writing है, तो हम वो script उनके साथ share करेंगे, जहां हमें अपनी relevant qualities मिल सकें. तो हम समझते हैं कि a leader should believe in himself. सबसे पहले तो जैसे हमने अर्श किया कि self-efficacy बड़ी जरूरी है. अगर वो खुद पे यकीन रखते हैं कि वो कर सकते हैं और उनके अंदर इतनी हिम्मत है कि वो किसी मसले को हल कर सकते हैं और इसके लिए motivated और dedicated हैं तो ये बहुत बड़ी खुबी है. उसके बाद be honest. हमें चोटी चोटी बातों से बच्चों को ये सिखाना है कि जो leader है या ऐसे बच्चे जो आगे जाना चाहते हैं उनको honest होना चाहिए. Others can trust and have faith. अब देखें उनको दोनों सूर्तों में दूसरों पे भी trust करना है और खुद भी इस काबिल होना है कि लोग भी उन पे trust करें. अब trust करने के लिए क्या तरीका इक्तियार किया जा सकता है? देखें बच्चों को चोटे-चोटे stories के जरिए या चोटे-चोटे actions के जरिए ये adults या educators का का काम है कि वो सिखाएं कि अगर वो अपना वादा पूरा करते हैं, दूसरों के लिए helpful हैं, जैसे भी उनको जरूरत पड़ती है, ये उनकी मदद को तयार हैं, और ये कि उनका positive attitude है, तो लोग खुद बखुद उनके उपर एतमाद करना शुरू कर देंगे, और इसी तरह उन्हें भी दूसरों को शक की निगा से नहीं देखना चाहिए, दूसरों की नियत को भी हमेशा positive लेना है, और उनके पर भी trust करना है, then be dedicated and practical, देखिए हमें अपने बच्चों को सिखाना है कि छोटी छोटी बातें जो दुनिया में हो रही हैं, कोई ना कोई उनको करने वाला है, यानि realistic चीजें उसको बताएंगे, उसको idealistic नहीं, मतलब sometimes बच्चे बहुत बड़ा-बड़ा सोचते हैं, आप को पता है, वो imaginative होते हैं, creative होते हैं, वो कुछ न कुछ imagine कर रहे हैं या creative हो रहे हैं, हमारा मकसर यह नहीं है कि हम उनके imagination या creativity को curb करें, हमारा मकसर यह है कि हम उनको यह बताएं, कि दुनिया में क्या मुम्किन है और क्या मुम्किन नहीं है, और अगर मुम्किन करना है, तो उसके लिए effort चाहिए, उसके लिए knowledge चाहिए, और ये कि वो उसके लिए सीखें, जितनी वो learning करेंगे, उतनी ज्यादा काम्याब याँ वो हासिल कर पाएंगे, so not be influenced by his own emotions and prejudices, ये भी हमें बच्चों को सिखाना है, कि वो कोई तास्व नहीं रखेंगे, और ये कि अपना जो उनके emotions हैं, उनके उपर वो काबू पाएं, सबसे बड़ी leadership की quality यही है, क्यूंकि जब आप team leader बन रहे हैं, तो आपको ना सिर्फ दूसरों के एहसास को समझना है, बलकि अपने एहसास को भी काबू में रखना है, तभी तो आप दूसरों को lead कर सकते हैं, so a good leader should possess listening skills, देखिए, जब तक हमें अपने बच्चों में सुनने की आदत डालनी चाहिए, वो सुनेंगे तो सीखेंगे, सबसे पहला जो indicator है, learning का, वो listening ही है, अब listening की आदत कैसे डाली जाए, जब हम कुछ propose कर रहे होते हैं, या हम कोई advice कर रहे होते हैं, तो मुश्किल है के बच्चे सुनें, तो storytelling जो है, वो बड़ा अच्छा तरीका है, listening की आदत को develop करने का, तो हमें चाहिए, कि हम बच्चों को छोटी-छोटी stories, जिनमें उनका interest जो है, वो खतम ना, lapse ना हो जाए, बहुत लंबी बाते नहीं, चोटी-चोटी stories सुनाएंगे, और उन चीजों के बारे में, जिनसे वो दिल्चस्पी रखते हैं, nature से दिल्चस्पी रखते हैं, वो, जानवरों से दिल्चस्पी रखते हैं, जंगल से, पहाड़ों से, सूरज से, चान से, जो उनके इर्गिद मजाहरे कुदरत हैं, उनके बारे में सुनेंगे, तो जब storytelling हो रही होती है, तो जो भी आप अच्छा उनको बताना चाहते हैं, उसको story का हिस्सा बनाई, अभी बच्चे छोटे हैं, अभी आप कुछ भी उनको sequence के साथ बताना शुरू करेंगे, तो वो उसको story ही समझेंगे, ठीक है, आप अच्छी बाते भी उनको ये कहके सिखा सकते हैं, के भई अब हम एक कहानी सुनने जा रहे हैं, so listening की habit पैदा हो, और ये listening सिर्फ story तक ही मैदूद नहीं है, असल में leadership के लिए जो listening हमें चाहिए, वो ये है कि बच्चे आपस में भी एक दूसरे की बात गौर से सुने, so consider the opinion of other people, वो सुनेंगे दूसरों की राए, और उसकी worth उनको पता चलेगी, और वो उसको accept करेंगे, so acknowledge the qualities of other people, और उनको बताएंगे कि दूसरों में भी ऐसी खुबियां हो सकती हैं, और अगर ऐसी खुबियां हों, तो आप भी उनको appreciate करेंगे, तो वो भी खुश होंगे, इस तरह से हम उनको acknowledgement की आदत भी डाल सकते हैं, अगले बाज यह है कि एक अच्छा लीडर जो है decision making जो है वो तो उसके लिए बड़ी जरूरी है, अब decision making क्या है, वो कोई political जो है फैसले वो तो नहीं कर रहा, लेकिन आप उसको मौका दे सकते हैं, कि वो अपनी मर्जी का लिबास पहन ले, अपनी मर्जी के interest की activity कर ले, homework में जो सबसे पहले करना चाहता है, वो कर ले, यह दबाव डालने की बजाए कि नहीं नहीं पहले math पे काम करेंगे, उसको बताएं कि वो सबसे पहले क्या करना चाहता है, और मैं तो यह भी कहूंगी, कि घर में homework की, अगर आप उनको strict schedule ना बनाएं, और उनसे कहें कि काम हमें करना है, लेकिन जब आपको पसंद होगा, तो वो खुद ही एक activity बन जाती है बच्चों के लिए, कि अच्छा मुझे कब अपने घर में स्कूल का काम करना है, इसी तरह स्कूल के अंदर जब बच्चे कर रहे होंगे, तो छोटी-छोटी बात उनको decision देजिए, जैसे गोशा select करने में, वो math में जाना चाहेंगे, या वो English language में जाना चाहेंगे, उनको क्या अच्छा लग रहा है, वो क्या करेंगे, तो आप उनको छोटे-छोटे decisions का मौका देंगे, then be fair at every point, और कहीं अगर वो dishonesty करते हैं, या वो किसी को भी छोटा सा जूट बोल देते हैं, या धोका देते हैं, तो मौके पर उनको बताइए, कि ये अच्छा नहीं है, इसके नतायच अच्छे नहीं निकर रहे हैं, consequences के उपर बात की जाए बच्चे के साथ, तो इन्शाला वो बहुत कुछ leadership की qualities पैदा कर लेगा.